जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, अगर आपकी कोई मन्नत पूरी ना हो रही हो या फिर सभी प्रयास आपने करके देख लिए और आपके जीवन के किसी भी क्षेत्र में आपको सफलता नहीं मिल रही है या फिर आपके करियर में सफलता ना मिल रही हो, व्यक्तिगत जीवन में परेशानी चल रही हो, यानी कि कोई भी दिक्कत हो, तो परेशान होने की बजाय अब के जो सावन के सोमवार आने वाले हैं, इन सावन के सोमवार में व्रत करें और इन व्रत कथा का पाठ करें, ये कथा ज़रूर सुनें। सावन के सोमवार में अगर आप व्रत रखते हैं और इस कथा का पाठ करते हैं और इस मंत्र का जप करते हैं, इस तरह से पूजा पाठ आप करते हैं भगवान शिव की, भगवान भोलेनाथ की, तो प्रत्येक जातक की मनचाही मुराद पूरी होती है। तो आज की इस वीडियो में हम सावन सोमवार के बारे में ही सभी जानकारियाँ देने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो सावन के महीने की बात कर रहे हैं, सावन का महीना 25 जुलाई से प्रारंभ हुआ है और इस महीने में चार सोमवार होने वाले हैं। सावन के जो सोमवार होते हैं भगवान शिव के प्रिय होते हैं, भगवान शिव को पूर्ण रूप से समर्पित होते हैं। वैसे पूरा महीना ही भगवान शिव को समर्पित होता है, लेकिन चार सोमवार होंगे और जो सावन का अंतिम दिन होगा वो 22 अगस्त को होगा। अब सबसे पहले आप ये जान लें कि भगवान शिव की पूजा में कौन-कौन सी चीज़ें प्रयोग की जाती हैं, कौन-कौन सी सामग्री होनी चाहिए। भगवान भोलेनाथ वैसे तो एक लोटा जल से प्रसन्न होने वाले देव माने जाते हैं, इसीलिए उनको भोलेनाथ कहा जाता है। लेकिन सावन का महीना है तो इसमें अगर आप पूर्ण विधि विधान से पूजा पाठ करते हैं, विधि विधान से शिवलिंग का अभिषेक करते हैं, तो उसका भी एक अलग तरह से आपको फल देखने को मिलता है, पूर्ण फल प्राप्त होता है, इच्छाएं पूरी होती हैं। अब सबसे पहले गंगा जल का प्रयोग किया जाता है। गंगा जल, शहद, देसी घी, दही, ऐसी चीज़ों से भगवान शिव का अभिषेक किया जाता है। साथ में जो उनकी पसंदीदा चीज़ें हैं, जैसे बिल्व पत्र हुआ, धतूरा, भांग, बेर और साथ में गाय का कच्चा दूध भी, कपूर भी, इन सभी चीज़ों से भगवान शिव का अभिषेक किया जाता है। ये सभी चीज़ें भगवान शिव को समर्पित होती हैं। जो आपके पास इनमें से सबसे अधिक अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। इनमें जो सबसे ज़्यादा आपको एक तो गंगा जल आपके पास होना चाहिए, नहीं है तो एक लोटा जल भी चलेगा। बिल्वपत्र, धतूरा, भांग, ये चीज़ें आप ज़रूर उपयोग में लाएं। भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करते समय, शिवलिंग का अभिषेक करते समय। और देखिए, भगवान शिव को दूध बड़ा प्रिय होता है। उनकी पूजा में दूध का इस्तेमाल बहुत अधिक किया जाता है और एक दही का इस्तेमाल बहुत अधिक किया जाता है। कहते हैं भगवान शिव को दूध चढ़ाने से शुभ फल प्राप्ति होती है। सावन में रुद्राभिषेक किया जाता है दूध से, जिससे भगवान भोलेनाथ उनकी मनोकामनाओं की पूर्ति करते हैं। तो यही आपको भी करना है। और इस सावन के महीने का प्रत्येक दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। एक एक अलग अलग महत्व होता है। सावन के सोमवार का जैसे अलग से महत्व है। तो आप अगर अपनी इच्छा पूरी करना चाहते हैं तो चारों के चारों सोमवार का आप व्रत करें, इच्छा मन में रखें, संकल्प लें और तब व्रत करें। भगवान शिव की कृपा से इस सावन के महीने में आपकी हर इच्छा पूरी हो सकती है। अब देखिए, विधि विधान से पूजा करने से शुभ फल प्राप्त होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। सावन सोमवार के दिन सुबह जल्दी उठें, स्नान करें, घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। उसके बाद अगर आप शिव मंदिर जा सकते हैं तो बहुत उत्तम है। शिव मंदिर में जाएं, शिवलिंग पर गंगा जल दूध के साथ धतूरा, बेलपत्र और पुष्प ले लें और साथ में आप जो भांग है वो अर्पित करें। ये भगवान शिव की प्रिय चीज़ें हैं। वहीं बैठकर भगवान शिव की आरती करें या शिव चालीसा भी पढ़ें और एक माला जप ओम नमः शिवाय मंत्र का कर दें। प्रत्येक सोमवार बेहद उत्तम लाभ मिलते हैं। एक तो कुंडली में चंद्रमा मजबूत होता है, चंद्र ग्रह से जुड़ा कोई भी दोष हो वो दूर हो जाता है। सावन सोमवार व्रत करने से अविवाहित लड़कियों को योग्य वर प्राप्त होता है। सावन सोमवार व्रत करने से भक्तों को वैवाहिक जीवन का सुख मिलता है। नौकरी की समस्या का निदान होता है, व्यवसाय में लाभ होता है, व्यक्ति के पाप नष्ट होते हैं, जीवन मृत्यु के चक्र से छुटकारा मिलता है। तो ये सभी चीज़ें भगवान भोलेनाथ आपको देने वाले हैं। अब हम कथा के बारे में जान लेते हैं। सावन सोमवार की कथा बड़ी महत्वपूर्ण होती है। सावन के सोमवार में आपको कथा जरूर सुननी चाहिए। तो कथा प्रारंभ करते हैं, अंत तक जरूर सुने, क्योंकि कुछ उपाय छोटे-छोटे हम आपको बताएंगे जो बहुत उत्तम होने वाले हैं प्रेम विवाह के, करियर बढ़ाने के, नौकरी पाने के। तो कथा के अनुसार एक साहूकार था जो भगवान शिव का अनन्य भक्त था। उसके पास धन धान्य किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी। वह इसी कामना को लेकर रोज शिव जी के मंदिर जाकर दीपक जलाता था कि उसकी कोई संतान हो जाए। और उसके इस भक्ति भाव को देखकर एक दिन माँ पार्वती ने शिव जी से कहा कि प्रभु, ये साहूकार आपका इतना बड़ा भक्त है, इसको किस बात का कष्ट है? जो कष्ट है आप उसे दूर अवश्य करें। शिव जी बोले कि हे पार्वती, इस साहूकार के पास पुत्र नहीं है और इसी से ये दुखी रहता है। तब माँ पार्वती कहती हैं कि हे ईश्वर, कृपा करके इनको संतान प्राप्ति का वरदान दीजिए। तब भोलेनाथ ने कहा कि ये साहूकार, इस साहूकार के भाग्य में पुत्र का योग नहीं है।
ऐसे में अगर इनको पुत्र प्राप्ति का वरदान मिल भी गया तो केवल बारह वर्ष तक की ही आयु तक वो जिएगा। ये सुनने के बाद माँ पार्वती ने कहा कि हे प्रभु, आपको इस साहूकार को पुत्र का वर तो देना ही होगा, वरना भक्त क्यों आपकी सेवा पूजा करेंगे। माता के बार बार कहने से भोलेनाथ ने साहूकार को पुत्र का वरदान दे दिया, लेकिन ये भी कहा कि ये पुत्र केवल बारह वर्ष तक ही जीवित रहेगा। अब पुत्र की आयु जो केवल बारह वर्ष की रही। अब साहूकार ये बातें सुन रहा था, इसलिए उसे ना तो खुशी हुई और ना ही दुख। वह पहले की ही तरह भोलेनाथ की पूजा अर्चना करता रहा। उधर सेठानी गर्भवती हुई। नौवें महीने से उन, उन्होंने एक सुंदर से बालक को जन्म दिया। परिवार में खूब हर्षोल्लास मनाया गया। और लेकिन साहूकार पहले की ही तरह उस भगवान शिव की पूजा अर्चना करता रहा। उसने बालक की बारह वर्ष की आयु का जिक्र तक नहीं किया किसी से भी। जब बालक ग्यारह वर्ष की आयु का हो गया तब एक दिन साहूकार की सेठानी ने बालक के विवाह के लिए कहा। तब साहूकार ने कहा कि अभी बालक को पढ़ने के लिए काशी भेज देते हैं। उसके बाद उस बच्चे के मामा को बुलाया गया और उन्हें काशी में पढ़ने के लिए भेज दिया। रास्ते में जिस भी स्थान पर उसको बताया कि रास्ते में जिस भी स्थान पर रुकें वहाँ यज्ञ करते जाएं, ब्राह्मणों को भोज कराते हुए आगे बढ़ना है। उन्होंने भी इसी तरह करते हुए वो आगे बढ़े। रास्ते में उन्होंने यज्ञ किए, ब्राह्मणों को भोजन कराया और करते हुए यही सब करते हुए वो जा रहे थे। रास्ते में एक राजकुमारी से उनका विवाह हो गया। जिससे उसका विवाह होना था वो एक आंख से काना था। तो उसके पिता ने जब अति सुंदर साहूकार के बेटे को देखा तो उसके मन में आया, क्यों ना इसे ही घोड़े पर बिठाकर शादी के सारे कार्य संपन्न करा दिए जाएं। तो उन्होंने मामा से बात की और कहा कि इसके बदले में वे तुम्हें अथाह धन देंगे। वो राजी भी हो गए। इसके बाद साहूकार का बेटा विवाह की गद्दी पर बैठ गया, बेदी पर बैठ गया और विवाह कार्य संपन्न हो गया। तो जाने से पहले उसने राजकुमारी की चुनरी पर लिख के पल्ले पर लिख दिया कि तेरा विवाह तो मेरे साथ हुआ, जिस राजकुमार के साथ वो भेजेंगे वो एक आंख से काना है। इसके बाद वह अपने मामा के साथ काशी के लिए चला गया। उधर जब राजकुमारी ने अपनी चुनरी पर यह लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया। तो राजा ने भी अपनी पुत्री को बारात के साथ विदा नहीं किया। बारात वापस लौट गई। उधर मामा और भांजे काशी पहुंच गए। एक दिन जब मामा ने यज्ञ रचा रखा था तो भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया। मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजे के प्राण निकल चुके थे। वह बहुत परेशान हुए, लेकिन सोचा कि अभी रोना पीटना मचाया तो ब्राह्मण चले जाएंगे, यज्ञ का कार्य अधूरा रह जाएगा। जब यज्ञ संपन्न हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू किया। उसी समय पार्वती और शिव उधर से जा रहे थे।
तो माँ पार्वती ने शिवजी से पूछा, हे प्रभु, ये कौन रो रहा है? तभी उन्हें पता चला कि यह तो भोलेनाथ के आशीर्वाद से जन्मा साहूकार का पुत्र है। तब माँ पार्वती कहती हैं, हे स्वामी, इसे जीवित कर दें, अन्यथा रोते रोते इसके माता पिता के प्राण निकल जाएंगे। तब भोलेनाथ ने कहा, पार्वती, इसकी आयु इतनी ही थी, सो वह भोग चुका है। लेकिन माँ के बार बार आग्रह करने पर भोलेनाथ ने उसे जीवित कर दिया। लड़का ओम नमः शिवाय करते हुए जी उठा। मामा भांजे दोनों ने ईश्वर को धन्यवाद दिया और नगरी की ओर लौटे। रास्ते में वही नगर पड़ा। राजमा राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया। तब राजा ने राजकुमारी को साहूकार के बेटे के साथ पूरे धन धान्य के साथ विदा किया। उधर साहूकार की पत्नी छत पर बैठे थे। उन्होंने यह प्रण कर रखा था, जब तक उनका पुत्र सकुशल ना लौट आए तब तक वो यहीं रहेंगे, अन्यथा छत से कूदकर अपने प्राण दे देंगे। तभी लड़के के मामा ने आकर साहूकार के बेटे और बहू के आने का समाचार सुनाया, लेकिन वे नहीं माने तो मामा ने शपथ पूर्वक कहा कि बत, बताया, तब उन दोनों को विश्वास हो गया। तब उन्होंने अपने बेटे और बहू का स्वागत किया। उसी रात साहूकार को स्वप्न में शिवजी ने दर्शन दिया और कहा, मैं तुम्हारे पूजन से प्रसन्न हूँ। इसी प्रकार जो भी व्यक्ति इस कथा को पढ़ेगा, सुनेगा, उसके समस्त दुख दूर होंगे और मनोवांछित सभी फलों की प्राप्ति भी होगी। तो इतनी लाभदायक है ये सोमवार व्रत की कथा। तो अगर आप विवाह योग्य हैं, विवाह नहीं हो पा रहा है या आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं, तब आप सावन के सोमवार का व्रत जरूर करें और साथ में मंगला गौरी का व्रत आप कर सकते हैं। कन्याएं मंगला गौरी का व्रत जरूर करें, विवाह में आने वाली सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी। सावन के सोमवार का आप संकल्प लें और इसी से सोलह सोमवार का आप व्रत कर सकते हैं अपनी हर इच्छा को पूर्ण करने के लिए। यानी इस प्रथम सोमवार से आप व्रत रखना शुरू करें और सोलह सोमवार का आप व्रत रखें, तो भगवान शिव की कृपा से आपकी इच्छा पूरी होगी। चाहे नौकरी संबंधी, करियर संबंधी इच्छा हो, आपकी सभी इच्छाएं पूरी होंगी। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।